नमस्ते दोस्तों मैं हूं शिवाम गहीरे और अलुनन कंप्पूटर सॉलुशन में दोस्तों आपका सौगत है तो वीडियो स्टार्ट कने से पहले मैं आप सभी को बता देना चाहूंगा दोस्तों कि यह एक रीक्वेस्ट वीडियो है ठीक है तो इस request video मैं मैं आप सभी को बताने वाला हूँ दोस्तो आप अगर कोई software यूज करते हो daily basis पर तो आप उसके लिए एक shortcut की किस तरह बना कर रख सकते हो मतलब कि अगर आप वो shortcut की keyboard की प्रेस करते हो तो आपका software आटमेटेकली open हो जाएगा ठीक है तो आप अगर कोई particular software यूज करते हो दोस्तो डेली बेसिस पर तो उसके लिए आप keyboard की shortcut की manually किसकतारा बना कर रख सकते हो आपके मर्जी के हिसाब से तो आज कोड़े में हम यही जानेंगे दोस्तो तो आईए शुरू करते है तो जैसे कि आज की उड़े में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो कि किसी भी particular software के लिए हम उसे open करने के लिए एक shortcut की किस तरह sit कर सकते है ठीक है तो चलिए वो हम देख लेते हैं तो for example हमारे पास में है Adobe Reader 9 ठीक है तो यह Adobe Reader 9 जो है दोस्तो यह हमारे कोई particular software है for example हम माल लेते हैं और इसके हमें daily basis पर ज़रूरत परती है हम इसे daily use करते हैं तो हम चाहते हैं इसे open करने के लिए एक particular shortcut की हो दोस्तो तो हम वो shortcut की set करते हैं प्रोपर्टीज में आने के बाद में आपके सामने उसकी properties विंडोज यहां पर open हो जाएगी दोस्तो तो यहां पर आपको शॉट्कट में आ जाना है शॉट्कट के टैप पर आने के बाद में आपको यहां पर एक option मिलेगा शॉट्कट की का तो शॉट्कट की के सामने आप देख पाऊगे अभी फिलाल नन है मतलब यहां पर कोई भी shortcut की set नहीं की है इस particular software को open करने के लिए तो हम इसे open करने के लिए एक particular software की shortcut की set करते है तो यहां पर आपको क्या करना है दोस्तों एक देख पाऊगे यहां पर हमारे पास में ctrl PLS Alt यहां पर आ चुखा है मतलब ctrl PLS Alt इसके बाद में जो भी हम key प्रेस करेंगे वह किया आपकी शॉटकट की बन जाएगी दोस्तों जैसे कि एक्जांपल हम अड़ाप रिडर के लिए कर रहा है तो हम यहाँ पर एबटन प्रेस करते हैं तो आप देख पाऊगे हमारे पास में कंट्रोल प्लस अल्ट प्लस ए बटन यह जो शॉटकट की बन की बोर से शॉटकट की प्रेस करेंगे चंट्रोल अल्ट और ए तो हमारा एड़ाप रिडर नाइन यहाँ पर ओपन हो जाएगा दोस्तों आप देख पाऊगे हम प्रेस करते हैं कंट्रोल अल्ट और ए बटन आपन हो चुका है एड़ाप रिडर तो हम इसे फिलाल क्लोज क प्रॉपर्टी में आजने के बाद में or एसा करना ना कि आपको v5 शॉटकट की ट्याब में यहां पर देख पाऊगे आप इहाँ पर हमने अल्ड्र इडरी से करके रखा है इसलिए यहां पर दिखा रहा है तो आपको क्या करना है यहां पर कंट्रोल बटन प्रेस करना हैं और यहां पर हम आपके पास में जो शॉटकट की बन गई है CTRL-ALT-C यह है CTRL-ALT-C यह है CTRL-ALT-C अपन करने के लिए तो हम इसे apply करते हैं और इसे हम OK कर देते हैं और इस mouse cursor को हम साइड में कर देते हैं तो अब भी हम प्रेस करते हैं कीबोड से shortcut की CTRL-ALT-C तो हमारा CorelDraw यहां पर open हो जाएगा आप देख पाऊगे तो हमने प्रेस किया CTRL-ALT-C बटन तो आप देख पाऊगे दोस्तों हमारे पास में CorelDraw का application यहां पर open हो चुका है मतलब CorelDraw का software open हो चुका है तो इस तरीके से shortcut की सेट की जाती है दोस्तों किसी भी particular software को open करने के लिए यह एक रिक्वेस्ट वीडियो थी दोस्तों आप मुझे चाहो तो इस तरीके की रिक्वेस्ट वीडियो कर सकते हो मैं आपके लिए और रिक्वेस्ट वीडियो लीजीयोा और आफ वीडोश पाणी के लिए यह आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजीयो और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो मैं जल्दी मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक कि लिए बबाए थैंकि अ मच झाल